Hi friends, welcome to Gyanear. दोस्तों बात करेंगे नेजल पॉलिप्स के बारे में कि भाई ये क्या समस्या है, क्यों हो जाती है, कारण क्या होते हैं, लक्षण क्या होता है और इसका ट्रीटमेंट क्या होता है। तो देखते रहिए। दोस्तों यहाँ पे हम बात करें नेजल पॉलिप्स की, तो नेजल पॉलिप्स में क्या होता है कि नाक के अंदर से देखने पे ऐसा लगता है कि कोई मांस बढ़ रहा है, कोई हड्डी बढ़ रही है, देखने में बहुत बुरा लगता है या अजीब सा लगता है। तो ये जो नाक के अंदर एक्स्ट्रा टिश्यू की ग्रोथ होती है, इसी को बोलते हैं नेजल पॉलिप्स। और अच्छी बात ये होती है कि ये कैंसरस नहीं होती। कई लोग उसको देख कर डर जाते हैं कि अरे भैया कैंसर हो गया, ट्यूमर बढ़ रहा है नाक के अंदर। तो कैंसर नहीं होता है, बट वो एक टिश्यू की एक्सेसिव ग्रोथ हो जाती है। अब जाहिर सी बात है, आपके दो नॉस्ट्रल्स हैं तो दोनों में किसी में भी ये हो सकता है। नेजल पॉलिप्स किसी एक में हो सकता है या कई बार देखा गया दोनों में ही हो जाता है। और लड़कों में ज़्यादा होता है लड़कियों की तुलना में, लड़कियों में भी होता है लेकिन कम होता है। ठीक है, अब बात आती है कि होता क्या है, होता क्यों है। देखो इसका सिर्फ ये है साइंटिफिक फंडा, वैसा तो इसका रिसर्च चल रही है, कोई भी एग्जैक्ट कॉज नहीं पता, फिर भी कुछ रिसर्च बोलती हैं कि भाई आपकी जो नाक में फ्लूइड बन रहा होता है, एक म्यूकस बन रहा होता है, वो कई बार इतना बन जाता है, ज़्यादा बन जाता है कि जो नाक की जो टिश्यू होता है वहाँ की सेल्स उसको होल्ड कर लेती हैं और वो मोटी हो जाती है, मतलब कि एक लेयर बनती चली जाती है। तो एक यही एक कारण है। तो ये कंडीशन कब डेवलप होती है ये समझ लेते हैं। देखो अस्थमा है किसी को, उसको हो सकता है, एलर्जी है किसी को, उसको हो सकता है, विटामिन डी की कमी है तो भी देखा गया है कि उनको नेजल पॉलिप्स की समस्या हो जाती है। ठीक है, या कोई भी इन्फेक्शन है तब भी हो जाता है, वायरल बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो तब भी ये हो जाता है। सिस्टिक फाइब्रोसिस की एक प्रॉब्लम होती है, उसमें भी नेजल पॉलिप्स डेवलप हो जाता है। तो ये सब कारण होते हैं। अब बात करते हैं कि भाई ये इसमें होता क्या है, कारण क्या होती है, सॉरी लक्षण क्या होते हैं। तो जाहिर सी बात है इसमें जब मांस बढ़ेगा तो नाक ब्लॉक होगी, ठीक है, नेजल ब्लॉकेज हो जाता है। तो क्या होगा, सांस लेने में तकलीफ होती है। ठीक है, आदमी को ऐसा लगता है दम घुट रहा है, सो सोते वक्त उनको बहुत ज़्यादा रिस्क होता है कि सांस नहीं ले पाते प्रॉपर। ठीक है, तो स्लीप एपनिया कंडीशन होती है कई लोगों के साथ कि भाई वो उनको नींद बहुत आती है, काम करते करते सो जाते हैं, बहुत ज़्यादा अनकंट्रोल्ड स्लीप एपनिया हो जाता है। तो स्लीप एपनिया एक अपने आप में एक अलग टॉपिक, उस पर वीडियो अलग देखेंगे अपन। लेकिन आप इतना समझो कि स्लीप एपनिया है अगर किसी को और उसको अगर ये प्रॉब्लम भी साथ में है तो डेंजर कंडीशन हो जाती है। तो स्लीप एपनिया, सांस लेने में तकलीफ, आ, सोते वक्त दम घुट जाता है, ये सब होता है। ठीक है, साथ ही नेजल ड्रिप, नेजल ड्रिप में क्या होता है कि जो भी आपका म्यूकस निकलता है नाक के थ्रू वो बाहर आता, लेकिन कई बार क्या होता है जब नेजल नेजल पॉलिप्स डेवलप होता है तो नाक का जो फ्लूइड है वो अंदर ही मुंह के अंदर निकलता रहता है, तो इसे बोलते हैं नेजल ड्रिप। ठीक है, सांस लेने में तकलीफ, और इसके अलावा जो है बहुत सारे चीज़ों का स्वाद भी नहीं आ पाता क्योंकि स्मेल का टेस्ट से बहुत कनेक्शन होता है, तो वो भी एक अलग समस्या हो जाती है।
ठीक है, तो दोनों में हो सकता है, किसी एक में भी हो सकता है। अब बात करते हैं कि अब अगर किसी को नेज़ल पॉलिप्स हो जाता है, मांस बढ़ रहा है, तो कहाँ जाएंगे? ईएनटी डॉक्टर के पास जाना है आपको। अब वो ईएनटी डॉक्टर कैसे चेक करेगा, डायग्नोसिस भी समझ लो। इसमें आपको कुछ नहीं करना रहता है, नेज़ल एंडोस्कोपी होती है, एक छोटा सा नली होता है, नाक में डालते हैं तो वो उसका वीडियो दिख जाता है, कितना बड़ा ट्यूमर है, कितना बड़ा टिश्यू है, वो दिख जाता है। या डायरेक्ट देख के भी पता चल जाता है कि ये नेज़ल पॉलिप्स की समस्या है। और अच्छे से डायग्नोज करने के लिए सिटी स्कैन किया जा सकता है। यहाँ के जो साइनस होते हैं उनकी सिटी स्कैन को किया जा सकता है। कई बार क्या होता है, साइनस की समस्या कई कई लोगों को होती है, तो उनको भी नेज़ल पॉलिप्स कई बार डेवलप हो जाता है। तो साइनस की पोजीशंस को देखने के लिए भी सिटी स्कैन करते हैं। तो ये सब जांचों से पता चल जाता है। ब्लड टेस्ट करवा लो, उससे एलर्जी टेस्ट पता चल जाएगा कि भाई कोई हाँ एलर्जी है इस बंदे को, तो नेज़ल पॉलिप्स हो गया। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं। उसके अलावा बात करेंगे ट्रीटमेंट की। तो देखो, पहली चीज़ तो आप ये समझो, ये किसी को भी हो सकता है, किसी भी उम्र में हो सकता है, बच्चे को, बूढ़े को, आदमी को, औरत को। तो इसका कोई भी ऐसा वो नहीं है फिक्स कि किसी एक को होगा। तो ट्रीटमेंट करने से पहले समझना ये ज़रूरी है कि आपको बचना है, क्योंकि ट्रीटमेंट टेम्प्रेरी है। ठीक है, चाहे कहीं भी जाओ, ट्रीटमेंट टेम्प्रेरी है, परमानेंट नहीं है। सर्जरी भी करेंगे, सर्जरी करके निकालेंगे उसको, तब भी वो बाद में एक्स्ट्रा ग्रोथ हो सकती है। ऐसा नहीं है कि परमानेंट ठीक हो जाएगा, नहीं होगा। तो टिप्स ये है कि अगर किसी को ये समस्या रहती है तो भैया मास्क लगाओ भीड़ भाड़ में, ठीक है, धूल मिट्टी से दूर रहना है, नाक को ड्राई रखना है, गीला नहीं रखना है, सूखा रखना है, और धूल मिट्टी ना घुसे इसलिए नाक की सफाई भी करते रहो प्रॉपर टाइम टू टाइम, तो ये प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर हो भी जाती है, अब क्या करें, डॉक्टर क्या देगा? देखो, कुछ स्टेरॉइडल ड्रग्स चलती हैं इसमें, ठीक है, स्टेरॉइडल ड्रग्स, मोमेटासोन फ्यूरेट है, फ्लूटिकासोन है, अपना प्रेडनिसोलोन है, ये सब चलते हैं। फ्लूटिकासोन का नेजल ड्रॉप डाल दो तो आपकी सूजन कम हो जाएगी, सूजन इन्फ्लेमेशन कम हो जाएगी, तो सांस लेने में तकलीफ इतनी नहीं होगी। दूसरा, प्रेडनिसोलोन डालेंगे तो और अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा। डालना नहीं है, खिलाना, ठीक है। प्रेडनिसोलोन की पाँच मिलीग्राम की टैबलेट सुबह शाम दी जा सकती है तीन से चार दिन तक, तो इससे बहुत जल्दी रिकवरी होती है। साथ में अगर मोमेटासोन फ्यूरेट मिल जाता है तो वो भी आप स्प्रे कर सकते हैं। कुछ एंटी हिस्टामिनिक ड्रग होती हैं, सिट्रिजिन, लिवोसिट्रिजिन, फेक्सोफेनाडाइन, कोई भी एंटी एलर्जिक ड्रग ये देना जरूरी है, क्योंकि एलर्जी को कंट्रोल करेंगे तब ये कंट्रोल हो जाता है। साथ में बुखार दर्द को कम करने के लिए डायनापार दे दो, एसिक्लोफेनिक, एसिटामाइनोफाइन, पैरासीटामोल 500 मिलीग्राम की टैबलेट दे सकते हैं, दिन में तीन गोली सुबह शाम, दिन भर में तीन गोली दे दो खाने के बाद पानी के साथ, तो इससे बहुत हद तक आदमी को आराम मिल जाता है।
तो इतना ट्रीटमेंट देने के बाद बहुत हद तक आराम मिल जाता है, ठीक हो जाता है। अगर नहीं होता है तो फिर सर्जरी पर जाया जाता है, सर्जरी करके उस टिश्यू को निकाल दिया जाता है। बहुत माइनर सी सर्जरी होती है, जस्ट छोटा सा कट लगता है यहाँ पे अंदर से ही उसको निकाल दिया जाता है। पाँच से छः दिन के अंदर रिकवरी हो जाती है, आराम मिल जाता है, आदमी घर पहुँच जाता है। लेकिन फिर भी जो टिप्स दिए हैं वो करना, फॉलो करना पड़ेंगे, क्योंकि ये फिर से हो सकता है। ठीक है, तो यही होता है क्या नेजल पॉलिप्स। आई होप आप समझ गए होंगे। समझ में आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसे वीडियो आपको समय समय पर मिलते रहेंगे जो कि आपके काम आएंगे। ठीक है, तो आप देख रहे थे gyanear द मेडिकल चैनल, मैं हूं शिवम। तो मैं मिलता हूं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।